उधारण 17 समांतर शेणी 17, 15, 13 अनन तक के कितने पदों का योगफल 72 होगा हल यहां प्रथम पद A बराबर 17 उसी तरह से सार्व अंतर D बराबर हम ग्याद करेंगे 15 दूसरा पद 15 और प्रथम पद 17 को घटाएंगे 15 रिण 17 बराबर रिण 2 मान लीजिए एन पदों का एन पदों का योगफल का योगफल बहत्तर है तब एस एन योग जो है एस एन का बहत्तर होगा हम जानते हैं कि एस एन बराबर एन बटा दो कोष्टक में दो ए धन कोष्टक में एन रिण एक कोष्टक बन गुणा डी एस एन का मान हमारे पास है बहत्तर बराबर एन बटा दो उसी तरह से दो और एक का मान हमारे पास सत्रह है धन एन रिण एक और डी का मान हमारे पास रिण दो प्राप्त हुआ है तो हम रिंड दो रखेंगे 72 बराबर एन बटा दो और कुष्टक में 17 दुनी 34 और फिर जब ये रिंड दो को गुणा करेंगे एन से तो रिंड दो एन और धन दो कुष्टक बन तीर्या गुणा करेंगे तो बहतर गुणा 2 बराबर एन 34 धन दो 36 रिंड दो एन या 144 बराबर कुष्टक खोलेगे तो 36 एन रिंड दो एन की खाथ 2 पक्षांतर करने पर हमें प्राप्त होंगा रिंड दो एन का पक्षांतर करने तो दो एन की खाथ 2 रिंड 36 एन धन 144 बराबर शून या इसी तरह से दो को बहनिश निकालेंगे तो हमेरे प्राप्तों का एन की खाथ 2 रिंड 18 एन धन 72 बराबर शून या जब हम रिंड 18 एन को तोड़ेंगे 72 का गुणांख करके गुरंखन करके तो n की घाद 2, rin 6n, rin 12n, धन 72 बराबर शून यहाँ पे हम rin 18n को rin 6n, rin 12n लिखा अब यहाँ प्रथम दो पदों से उभहनिष्ट हम निकालेंगे n तो n rin 6 और rin 12 का दूसरे अंतिम दो पदों से rin 12 को उभहनिष्ट निकालेंगे तो n क्योंकि rin निकाले तो rin 12 पहाड़ा में 12 चक्के बहात तो 6 प्राप्त होंगा दोनों पदों से हम यहाँ n rin 6 को उभहनिष्ट निकालेंगे तो दूसरे कोश्टक में n rin 12 शेज बचेंगा बराबर 0 इस तरह से n बराबर या तो हमें 6 प्राप्त होता है या n बराबर 12 प्राप्त होता है तो n के यह दोनों मान संबह है और स्विकार लिये जा सकते है अतहा पदों की संख्या या तो 6 है या 12 है या तो पदों की संख्या 6 है या पदों की संख्या या इस उधारन का हल है